बोल देते कि आतंकवादियों के कब्र पे आप फातिमा पढ़ने गए थे। डर लग गया क्या राम मंदिर आने में? डर गए क्या? डर गए? डर गए?
ये प्रधानमंत्री जी ने घोसी की सभा में कहा कि जैसे बिल्किस बानो का केस पलट दिया गया था, वैसे ही राम मंदिर जो बना है उसका जो फैसला है वो विपक्ष पलट देगा।
मुस्लिम मतदाता, मुस्लिम बुद्धिजीवी से वार्ता करने के बाद आ, मैं इस बात को आपके पास रख रहा हूं, क्योंकि मैं राजू दास शुरू से आप लोग जानते हो कि शुद्ध रूप से मैं कट्टर हूं।
चूंकि आप धर्म से जुड़े हुए हैं, ऐसे पर धार्मिक विषय तो जरूर मैं पूछूंगा। जब सपा के लोग कहते हैं कि राम मंदिर बेकार है, ये सुनकर क्या मन में आता है? लोकसभा चुनाव के सातवें चरण के मतदान के लिए सभी पार्टियां पूरे जोर लगा रही हैं। भारतीय जनता पार्टी ने अपने नेताओं को, शुभचिंतकों को, पार्टी कार्यकर्ताओं को उन क्षेत्रों में भेजना शुरू किया है जहां सातवें चरण के मतदान होंगे। हम घोसी में हैं और घोसी में हमारे साथ हैं महंत राजू जी, जो कि घोसी में यहां पर NDA के प्रत्याशी के लिए प्रचार कर रहे हैं, लोगों से जाकर मिल रहे हैं और सभी से ये कह रहे हैं कि क्यों NDA को चुनना चाहिए। बहुत बहुत स्वागत है आपका ABP news पर।
आ, पहले तो बहुत बहुत आशीर्वाद आपको कि आप इतने 44 डिग्री के टेम्परेचर में आप घोसी में और लगातार पसीना से लथपथ हैं और लगातार मैं देख रहा हूं, लगातार जनता के बीच, लगातार प्रत्याशी से संवाद, लगातार उस विषय को उठाना जिस विषय को लेकर लगातार बात और विवाद होते रहे। आप लगातार प्रयास कर रहे हैं कि जो यहाँ के मुद्दे हैं वो नेता क्या चाहता है और प्रत्याशी कैसा है, कहाँ से आया है, प्रत्याशी क्या करेगा जनता के लिए, सारे विषयों को रखते हैं तो बहुत अच्छा लगता है।
महाराज जी, सबसे पहले तो ये कि चूंकि आप धर्म से जुड़े हुए हैं, ऐसे पर धार्मिक विषय तो जरूर मैं पूछूंगा। जब सपा के लोग कहते हैं कि राम मंदिर बेकार है, ये सुनकर क्या मन में आता है?
इसीलिए तो राजू दास को भजन पूजा पाठ छोड़कर घोसी के गलियों में, घोसी के गांव में, ग्रामों में घूम घूम कर और यही जनता को समझाने के लिए हम आए हुए हैं कि जिस प्रकार से डबल इंजन की सरकार उत्तर प्रदेश और केंद्र की सरकार लगातार मोदी जी और लगातार योगी जी ने जिस प्रकार से उत्तर प्रदेश कैसे डेवलप हो, कैसे भारत विश्व पटल पर स्थापित हो, दोनों ये धुरी मिलकर लगातार प्रयास करें। यही उत्तर प्रदेश था, दंगा प्रदेश कहलाता था। यही भारत है जो लगातार बम धमाका, आए दिन दंगे होते थे, आए दिन बवाल होते थे। मैं पूछना चाहता हूं, वही लोग हैं, वही मिशनरी है, वही सरकारी संस्थान है, आज मोदी जी के सरकार में दंगे क्यों नहीं हो रहे? सीए और एनआरसी के नाम पर ये खून चुसवा लोग, बटवेचवा लोग थोड़ा बहुत दंगा कराए, लेकिन उत्तर प्रदेश में योगी जी का हंटर चला, सब ठीक हो गया। तो योगी जी का जो प्रयास है कि एक मॉडल प्रदेश, एक विकसित प्रदेश बनाकर जो माननीय देश के यशस्वी प्रधानमंत्री जी ने विकसित भारत की सपना देखा है, उस सपने को साकार करने के लिए मोदी जी योगी जी लगे हैं। इसके नाते घरों से निकलकर, आश्रमों से निकलकर साधु गांव में घूम रहा है। और जिस प्रकार से शिवपाल यादव ने कहा, क्या पता है आपको, रामगोपाल यादव ने राम मंदिर बेकार, मैं डंके की चोट पे कहता हूं, हम सनातन के मानने वाले हैं और सनातन क्या सिखाता है? सर्वे भवन्तु सुखना, सर्वे संतो निरामय, विश्व बंधुत्व के साथ, वसुधैव कुटुंबकम के साथ। आज तक हमने किसी भी धर्म का अपमान नहीं किया। तो मैं पूछना चाहता हूं उनसे, कभी उन्होंने क्यों क्यों नहीं कहा कि मस्जिद बेकार है? बोल दिए होते, दम होता राम गोपाल में। कभी अगर दम होता माननीय अखिलेश उद्दीन जी, आप बोल देते कि आतंकवादियों के कब्र पे आप फातिमा पढ़ने गए थे, डर लग गया क्या राम मंदिर आने में? डर गए क्या? डर गए, डर गए। अगर आप देखना तो अपने अंदर सुधार लाना। जबकि आपके हमारी कई बार मुलाकात हुई, आपने कहा कि हम हिंदू हैं, सनातनी हैं और बाबा जी आप अखिलेश उद्दीन बोलते हुए अच्छी बात नहीं है। मैं पुनः आपको अखिलेश उद्दीन जी बोलता हूं इसलिए क्योंकि आपको फातिमा पढ़ने का, आतंकवादियों के मजार पर फातिहा पढ़ने का वक्त है, लेकिन आपको राम मंदिर आने का वक्त नहीं है। राम किसी दल, किसी संप्रदाय, किसी पार्टी की नहीं। दुख होता है महोदय, जिस प्रकार से पूरे देश में सनातन को कोरोना, डेंगू, मलेरिया, टाइफाइड कहा जाता है, जिस प्रकार से आप मोदी जी का विरोध करिए चलेगा, आप योगी जी का विरोध करिए चलेगा, लेकिन आप मोदी और योगी का विरोध करते करते भारत माता का विरोध करने लगेंगे। आप संविधान का डर दिखाकर और आप कहोगे कि मोदी संविधान बदल, तब संविधान कहां था आपका? नित्य राम भक्तों किसी ना गोली से चलनी कर दिया था, तब संविधान नहीं था क्या? तब संविधान कहां था? जो घमंडिया गठबंधन के लोग की जो सोनिया एंटोनो माइनो जिसकी राष्ट्रीय अध्यक्षा है, जिस प्रकार से काला कानून थोप कर और जिस प्रकार से देश में पूरे देश उससे आहत है कि ऐसे ऐसे कानून आपने थोपा, तो दुर्भाग्य की बात है आप संविधान बचाने के नाम पर जनता को गुमराह करते हैं। जनता विकास को ओर बढ़ चुका है, जनता विकास चाहती है, जनता सनातन संस्कृति हिंदू हिंदुत्व के साथ भारत के उस विकास के पहिए के साथ घोसी की जनता जुड़ चुकी है। इसके नाते घोसी में है और घोसी में डॉक्टर अरविंद राजभर छड़ी का बटन दबाकर और घोसी के वासी प्रचंड बहुमत से जिता रहे हैं।
ये प्रधानमंत्री जी ने घोसी की सभा में कहा कि जैसे बिल्किस बानो का केस पलट दिया गया था, वैसे ही राम मंदिर जो बना है उसका जो फैसला है वो विपक्ष पलट देगा।
नहीं, आ, उन, नहीं नहीं, उन्होंने सही कहा।
संभव है?
क्यों नहीं संभव है? इसलिए संभव है कि जब आप चौरासी कोसी परिक्रमा पर बैन कर सकते हो, निहत्थे राम भक्तों की सीना गोली से छलनी कर सकते हो, जब आप वहां के कोई भी एविडेंस कोर्ट तक नहीं पहुंचने देना चाहते थे, आप यहां तक जजों को धमकी देते थे, तब तो सत्य ही मानेंगे। और दूसरी बात, कांग्रेस पार्टी के वरिष्ठ नेता हैं, चलाइएगा इस चीज को, कांग्रेस पार्टी के वरिष्ठ नेता अभी भी हैं, उन्होंने इस्तीफा नहीं दिया कांग्रेस से।
राहुल बाबा ने उनको पार्टी से निकाल दिया, इस्तीफा नहीं दिया। कांग्रेस पार्टी के वरिष्ठ नेता हैं आचार्य प्रमोद कृष्णन। आचार्य प्रमोद कृष्णन जी ने कहा कि जैसे इन लोगों ने राम मंदिर के विरोध में 16 16 17 17 वकील खड़े किए, जैसे इन्होंने धारा 370 35 से कैसे बहाल हो इसके नाते वकील खड़े किए, जैसे ही राम मंदिर का आदेश आया सारे लोग काले त्रिपाल पहनकर मातम मना रहे थे। उसी प्रकार राहुल गांधी ने हम लोगों के साथ एक मीटिंग की, यह तय किया कि अगर कांग्रेस की सरकार बनती है तो हाई प्रोफाइल एक कमेटी गठित करके और तत्काल प्रभाव से जैसे शाह बानो केस के तर्ज पर फैसला पलटा गया सुप्रीम कोर्ट का, उसी प्रकार से राम मंदिर का फैसले को पलटकर और वहां पर बाबरी मस्जिद तामील करेंगे। दुर्भाग्य की बात, इसके नाते माननीय देश के यशस्वी प्रधानमंत्री जी को बोलना पड़ रहा है, इसलिए बोलना पड़ रहा है प्रधानमंत्री जी चिंतित हैं, इसलिए चिंतित हैं क्योंकि भारत देश के बेटा हैं, किसी दल के, किसी संप्रदाय, किसी मत मतांतर के बेटे नहीं है। यहाँ तो सिर्फ एक कौम, एक मजहब, एक संप्रदाय की बात होती है, लेकिन मोदी जी सबका साथ, सबका विकास, सबके विश्वास के साथ, सबके प्रयास के साथ डेवलपमेंट, विकास, कैसे विकास की पहिया विश्व पटल पर स्थापित हो, भारत में रहने वाले सभी समुदाय, मत मतांतर के मानने वाले लोगों को चिकित्सा, शिक्षा, रोजी रोजगार मिल सके। आज सबसे ज्यादा सुखी कौन है? घोसी में तमाम मुस्लिम समुदाय के पास भी गया, उन्होंने एक ही जवाब दिया कि महाराज जी बहुत बवाल हम लोगों ने झेला है, बहुत दंगे हम लोगों ने झेला है, सारा लाभ हमारे समुदाय को मिल रहा है। मैं अपनी बात नहीं कर रहा हूं, मुस्लिम मतदाता, मुस्लिम बुद्धिजीवी से वार्ता करने के बाद आ, मैं इस बात को आपके पास रख रहा हूं, क्योंकि मैं राजू दास शुरू से आप लोग जानते हो कि शुद्ध रूप से मैं कट्टर हूं और इसके लिए देश और दुनिया जानती है, आप भी जानते हो किस प्रकार से मुखर होके बोल रहे हैं। फिर भी मैं यहाँ आज सात दिन से गांव गलियों कूचों में घूमकर मैं आपको इसलिए बता रहा हूं क्योंकि यहाँ की जनता विकास चाहती है।
आप कह रहे हैं कि मुसलमानों का भी साथ मिला, सबका साथ सबका विकास हुआ, तो आरक्षण अगर कांग्रेस दे रही है कर्नाटक में, अगर आरक्षण समाजवादी पार्टी के मैनिफेस्टो में है कि जो पिछड़ों को आरक्षण मिलता है उतना ही मुसलमानों को मिले, तो प्रधानमंत्री मंच से ये मुद्दा क्यों उठाते हैं?
यही काम तो औरंगजेब ने किया, यही काम तो बाबर ने किया, यही काम तो हुमायूं ने किया, यही काम तो अंग्रेज ने भी किया। फूट डालो राज करो, वही काम तो ये लोग कर रहे हैं। जब बाबा साहब भीमराव अंबेडकर द्वारा रचित संविधान में एक तिल कहीं जगह नहीं है कि धर्म के हिसाब से आरक्षण, धर्म के हिसाब से चिकित्सा, शिक्षा, रोजी रोजगार दी नहीं जाएगी, तो ये कौन होते हैं देने वाले? तो मोदी जी चिंतित रहेंगे। ये शुद्ध रूप से खाई पैदा करने की बात हो रहा है, हिंदू और मुसलमान को बांटो, हिंदू और मुसलमान करके हम शुद्ध रूप से राजनीति करें और और अपनी दुकान बंद हो चुकी है, कोई विजन नहीं, कोई रीजन नहीं, हिंदू मुसलमान हिंदू, ये आरोप लगाते हैं बीजेपी और आरएसएस पे, बीजेपी और आरएसएस, आरएसएस हिंदू और मुसलमान, हिंदू और मुसलमान, सबसे ज्यादा मैं देखा घमंडिया गठबंधन के लोग ही हिंदू और मुसलमान, हिंदू और मुसलमान करते हैं। इनको तो मैं निवेदन करता हूं हनुमान जी महाराज से, हनुमान जी महाराज इनको सद्बुद्धि दे और, और ऐसा सद्बुद्धि दे कि ऐसा गदा इनके दिमाग पे लगे कि ऐसी सद्बुद्धि आए कि हिंदू और मुसलमान ना करे। और दुख है, दुख है जिस प्रकार से अभी कलकत्ता हाई कोर्ट ने ममता बानो सरकार को लतारी कि आप इस प्रकार से एसटी ओबीसी के आरक्षण काटकर मुसलमानों को नहीं दे सकते। एक तरफ तो आप चिल्लाते हो कि मोदी संविधान को खत्म कर देगा और दूसरी तरफ आप संविधान को मिटाने के लिए तो काम कर रहे हो। इसके नाते ओट कटवा खुंचुसवा से सावधान होने की जरूरत है। भारत सनातन संस्कृति, हिंदू हिंदुत्व की कैसे रक्षा हो पावे, भारत के मान स्वाभिमान सम्मान की कैसे रक्षा हो पावे। धर्म के आधार पे आपने तो देश को बांट दिया, हमको कहां आपने न्याय दिया? मैं पूछना चाहता हूं घमंडिया गठबंधन के लोगों से, क्या वो हिंदू नहीं है? मैं उनसे सवाल पूछता हूं, धर्म के आधार पे आपने देश का बंटवारा किया कि नहीं किया? करने के बाद भी आपका पेट नहीं भरा, तब भी आपको संतुष्टि नहीं मिली, अभी भी आप हिंदू और मुसलमान, हिंदू और मुसलमान, दलित और ओबीसी एससी के आरक्षण काट कर और मुसलमानों को देने के लिए आप तैयार हो। ये शुद्ध रूप से हिंदू और मुसलमान की बांटने की साजिश है और कुछ नहीं।
जब महंत राजू दास अपने जेब से, अपने झोले से गदा निकालते हैं तो उनके टारगेट पे जरूर कोई होता है। कौन है निशाने पर जिससे आप बहुत नाराज हैं?
इस समय इस, इस समय में मैं गदा इसलिए निकाला हूं कि धर्म विरोधी मेरे टारगेट पे हैं, जो सनातन को कोरोना कहते हैं, जो सनातन के मानने वाले को नीच कहते हैं, जो रामचरितमानस फाड़ने जलाने प्रतिबंध करने की बात करते हैं, जो देश में दंगा कराने की बात करते हैं, वो मेरे टारगेट पे हैं।
चुनाव के दौरान
इसके नाते साधु माला छोड़कर गांव में, गलियों में, कूचों में निकलकर सनातन के बचाने के लिए, सनातन संस्कृति को बचाने के लिए सिर्फ एक ध्येय, एक नारा, कमल निशान और मोदी का सम्मान बचा रहे। इसके नाते राम मंदिर 500 वर्ष के संघर्ष के बाद, एक दो तीन दिन नहीं महोदय, फिर मैं निवेदन करूंगा, 500 वर्ष के बाद, और ऐसे नहीं, साक्ष्य, पुराण, एविडेंस, वेद, पुराण, शास्त्र, उपनिषद सब देने के बाद हम लोगों ने मुकदमे लड़े, जलालते झीले, गोलियां सीने पे खाए। आज गोली मारने वाले ताव से क्या बोल रहे हैं पता है आपको? ताव से कहते हैं, अरे पहले तो कह रहे थे कि अरे राम मंदिर नहीं आएंगे, राम मंदिर गलत। आप, आप बोलते हैं कि वहां मंदिर तो बना ही नहीं। आप बताओ, दिग्विजय सिंह जैसे पागल आदमी यह कहता हो कि राम मंदिर वहां बना ही नहीं, ससुर थ-, शशि थरूर जैसे मूर्ख व्यक्ति कांग्रेस का नेता यह कहता हो कि अरे हमारी सरकार होती तो और फास्ट मंदिर बनवा देते। तो मेरे कहने का मतलब यही है कि जिस प्रकार से सनातन को मिटाने की बात होता है, डेवलपमेंट और विकास पे कोई विपक्ष के दल बात नहीं करते, इसके नाते साधु आश्रम से निकलकर गांव में घूमकर और प्रयास कर रहा है कि एक सशक्तशाली सरकार बने, एक स्वस्थ स्वस्थ सरकार बने और एक ऐसी सरकार का निर्माण हो जो डंके के चोट पर एक शब्द में बिना परवाह किए विपक्ष डरवाते थे कि राम मंदिर का निर्माण होगा, देश में कत्लेआम होगा। मैं पूछना चाहता हूं आपके माइक और आपके माध्यम से, आपके चैनल के माध्यम से, कहीं कोई दंगा तो नहीं हुआ? तो फिर विपक्ष की जो साजिश थी उसको बेनकाब करने वाला देश के यशस्वी प्रधानमंत्री मोदी, इसके नाते मोदी जी के हाथों को मजबूत करने के लिए हम लोग घूमकर घोसी की जनता से निवेदन करते हैं, आप छड़ी का बटन दबाकर और डॉक्टर साहब को आप चुनाव जीतें।
यही मेरे मन में सवाल आया महंत जी कि मैं आपसे मुंबई में मिलता हूं, अयोध्या में मिलता हूं, मैंने नहीं सोचा था कि घोसी के एक गांव में, मोहम्मदाबाद के एक तालुका के इस क्षेत्र में, गांव में आपसे मुलाकात होगी। आप यहाँ क्या कर रहे हैं? मतलब यहाँ कौन सा राजनीतिक समीकरण आप यहाँ पर सेट करने आए हैं?
आप आप देख लीजिए, जहां पर आप आए हो यहाँ अस्सी फीसदी मुसलमान है।
बिल्कुल वही वही नहीं है।
उन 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 मुस्लिम परिवारों के पास आया था, मैंने उनसे निवेदन किया कि आपके पूर्वज कभी सनातनी रहे हैं, आपके पूर्वज कभी हिंदू रहे हैं, आपके पूर्वजों ने आक्रांताओं के डर के मार से इस्लाम स्वीकार कर लिया। जागो मेरे सनातनी शेर और अपने आप को पहचानो। आप शिवाजी के वंशज हो, आप महाराणा प्रताप के वंशज हो, आप भगवान परशुराम के वंशज हो, आप भगवान राम के वंशज हो, आप महावीर के वंशज हो, आप भगवान बुद्ध के वंशज हो। जगो तो आप कहाँ खून चुसवा के चक्कर में पड़कर और अपना बेड़ा गर्क कराना चाहते हो। देश विकास को ओर चल पड़ा है और आप सड़ी हुई धर्म कट्टरता वाले पे मत चलकर और आप मोदी जी के हाथों को मजबूत कर लिए। इसके नाते जहां पर अस्सी से पचासी फीसदी मुस्लिम इलाका है, वहां आपकी हमारी और प्रचार के दौरान मुलाकात हो गई और आपसे हमारी मुलाकात महाराष्ट्र में भी हुई थी, उस अहंकारी शिवसेना को खत्म करने के लिए जो शिवसेना ने निहत्थे साधुओं की हत्या करवाई थी और जो सोनिया एंटोनो माइनो के चरण में लेट गया था, उसको समाप्ति करने के लिए मैं महाराष्ट्र गया था और वहां पर आपसे वार्ता हुई थी। तो आज घोसी में भी आपसे मुलाकात हुई।
एक मेरा सवाल ये है कि यहाँ पर जातीय समीकरण बहुत मायने रखता है। चुनाव में कई बार तो मुद्दे पीछे छूट जाते हैं, जात कास्ट पॉलिटिक्स तो बहुत मामले मायने रखते हैं। घोसी की अगर मैं आपको बताऊं तो देश की आज़ादी के बाद तीन चुनाव छोड़ दें तो उसके बाद चौहान, राय और राजभर, ये तीन सरनेम वाले ही बनते हैं, इतनी जात की पॉलिटिक्स है। तो ये कहीं ये मंडल पर कमंडल वाला खेल करने तो आप नहीं आए हैं?
नहीं नहीं नहीं, मंडल पे कमंडल करने वाले खेल में नहीं आए हैं। आप देखेंगे कि चाहे आप राजभर हों, चाहे राय साहब हों, चाहे आ, और भी लोग हों, यहाँ क्या है कि उनकी संख्या ज्यादा है, इस हिसाब से राजनीतिक दल के लोग इन्हीं लोगों को टिकट देते हैं अपने लाभ के लिए कि इस बिरादर के वोट ज्यादा है, इसके नाते उनको प्रत्याशी बनाते हैं। लेकिन मोदी जी ने इस बार कमाल किया है। मैं आपसे निवेदन करना चाहूंगा, मोदी जी ने जातिवादता को कम करने के लिए ही अथक प्रयास किया है कि जाति पाति पंथ मजहब से हटकर विकसित भारत के लिए आप मेरा सहयोग करिए। आज मोदी जी का भाषण आपने सुना होगा, दो विषय पे उन्होंने केंद्रित किया था कि एक मेरा पर्सनल काम है, उस पर आप लोग क्या मेरा साथ दोगे कि नहीं दोगे। जनता ने कहा कौन सा काम, और जनता ने सुना और उन्होंने कहा कि विकसित भारत के लिए आप जिस मत मतांतर के मानने वाले हो, अपने देवी देवताओं से प्रार्थना करना, हम रहें या ना रहें, सैंतालीस तक हम रहें या ना रहें, लेकिन सपना को साकार करने के लिए आप मिल के पत्थर साबित हो गए। इसके नाते मोदी जी के साथ लोग हैं और जातिवादता का ये जंजाल खत्म होगा। मैं मानता हूं जातिवादता, आप मैं फिर फिर से मैं कहना चाहूंगा, कहीं वेद में, पुराण में, शास्त्र में, उपनिषद में इस प्रकार की जातिवादता नहीं है, लेकिन दुर्भाग्य है, दुर्भाग्य है कुछ लोगों के द्वारा जातियों को इस प्रकार से आ, अंग्रेज और मुगल आक्रांता के द्वारा हवा दी गई, जिसका परिणाम स्वरूप है कि इतना लोग जाति में बटे हुए हैं, इतना जाति में बटे हुए कि उनको विकास से कोई लेना देना नहीं। लेकिन आज वो भी लोग जागरूक हो रहे हैं, उनको भी लग रहा है कि नहीं, अब मुझको जातिवादता के साथ नहीं चलना है, मुझको विकास की ओर चलना है, डेवलपमेंट की ओर चलना है, चिकित्सा की ओर चलना है, शिक्षा की ओर चलना है, किस प्रकार से गांव का उत्थान हो, जब रुकल कारखाना, जब चिकित्सा की व्यवस्था जब यहाँ पर होगा तो हम दूर लखनऊ और दिल्ली और हम गोरखपुर नहीं भागेंगे। हमारे यहाँ जब सरकार ने इतना भारी भरकम बजट दे रही है, तो मैं पूछना चाहता हूँ, विपक्ष के यहाँ नेता हैं, आपने राय साहब की बात किया, अभी आपने हमारे प्रत्याशी जी से भी पूछा था, प्रत्याशी ने मेरा जवाब भी आपको दिया, यह जवाब दिया कि वह समाज सेवा की तो अवधारणा लेकर तो चले हैं, लेकिन एक पढ़ा लिखा तीन तीन सब्जेक्ट से पीएचडी, एमए, उसके बाद एमफिल, पीएचडी किया हो व्यक्ति सरकारी नौकरी न करके और जनता के बीच में आया है, और वह व्यक्ति जो रोजगार कर कहाँ रहा है, यहाँ क्यों नहीं उन्होंने रोजगार किया? अगर उनको अगर सेवा ही करनी थी, घोसी में वो डिग्री कॉलेज खोले होते, इंटर कॉलेज खोले होते, विश्वविद्यालय खोले होते, कॉलेज खोले होते, यहाँ पर मैन्युफैक्चरिंग के लिए कंपनियां लगाए होते, लेकिन नहीं, विदेशों में है उनके पास, यहाँ क्यों नहीं है? तो शुद्ध रूप से आ, मैं मानता हूं कि जातिवादता को, जंजीर को तोड़ते हुए यह देश सनातन प्रधान देश, सब हिंदू एक साथ। आप आप बताते हो संभव था क्या मोदी जी प्रधान हो पा, प्रधानमंत्री हो पाते? संभव था क्या कि योगी जी उत्तर प्रदेश के एक बाबा मुख्यमंत्री हो? कितना बाबा है उत्तर प्रदेश में, योगी जी मुख्यमंत्री बने तो कहाँ जातिवादता है? जातिवादता तो जंजीर टूट गई, बस हिंदू सब एक है और हिंदू सबका सम्मान करता है, इसके नाते मोदी जी के साथ है।
एक आखिरी सवाल मेरा कि विपक्ष के कुछ नेता कहते हैं कि पाकिस्तान से डरना चाहिए, उनके पास परमाणु बम है।
नहीं, देखिए अब नहीं, एक समय होता था कि लोग डरते थे, अब क्योंकि सशक्तशाली राजा है, घर में घुस कर स्ट्राइक करता है, घर में घुस के मारता है, और तो और घर में घुस के अपने सेना को जवान को वहां से सुरक्षित वापस ले आता है। यह मादा सिर्फ मोदी में है। और अब तो देखिए खेला होने वाला है। मैं डंके की चोट पे कहता हूं, अगर 400 पार आप करोगे तो संविधान में कुछ हद तक हम संशोधन करेंगे और ऐसे ऐसे विषयों को जो काला कानून अंग्रेजों के जमाने के बने हुए हैं, जो देश को तोड़ने की बात होता है, जो डेवलपमेंट में बाधक है, इसके अलावा मथुरा और काशी और इसके अलावा क्या पता है आपको, पीओके वापस हम लेंगे। इसलिए मैं कहता हूं, आप सातवें चरण के चुनाव में मतदाता बंधुओं से अपील है मेरा, मोदी जो कहता है वो करता है और करके दिखाया है, आपने देखा है। इसके नाते पाकिस्तान से अब डरने की जरूरत नहीं है। मोदी जैसा बेटा आपके पास है तो किस बात की चिंता है।
संशोधन करके काशी मथुरा ले लेंगे?
हाँ, एकदम लेंगे। काशी मथुरा
संविधान में संशोधन करके काशी और मथुरा लेंगे,
क्यों नहीं लेंगे? एकदम लेना चाहिए। धर्म के आधार पे आप देश को बंटवारा करते हो और उसमें आपने अभी तत्काल में 60 के बाद आपने कुछ कानून क्यों उसमें डाल दिया? 60 के बाद आपने कुछ एक्ट डाला है, उस एक्ट को तो खत्म करना पड़ेगा। संशोधन तो करेंगे ही। लोग बदलने की बात करते हैं, मैं संशोधन की बात करता हूं। जो लोग संविधान में किस प्रकार से छेड़छाड़ किए हैं, अगर वह चीज जनमानस में रखा जाए तो ये लोग नंगे हो जाएंगे, ये लोग नंगे हो जाएंगे। संविधान के साथ इन लोगों ने बलात्कार किया, फिर मैं कहता हूं, संविधान के साथ घमंडिया गठबंधन के लोगों ने बलात्कार किया है और उसका मान, उसका सम्मान बचाने के लिए मोदी जी की आना जरूरी है।
बहुत बहुत धन्यवाद महंत राजू दास हमसे बात करने के लिए। महंत राजू दास जो कि बहुत मुखर हैं, अपने बयानों के लिए चर्चा में रहते हैं और जो बोलते हैं डंके की चोट पर बोलते हैं। और एक बार फिर बहुत बड़ी बात कही है कि 400 पार सीटें आएंगी तो संविधान में संशोधन होगा, काशी के बाद मथुरा भी, और काशी मथुरा दोनों,
काशी मथुरा, इसके अलावा पीओके हमारी है।
पीओके,
इन लोगों ने चाय बेचने में दे दिया, चाय पीने में दे दिया, इन लोगों ने चाय पीने के गुलछड़े उड़ाने गए और दे दिया, तो ये तो नहीं चलेगा ना। अब सब वापस आएगा, क्योंकि मोदी जी ने, आपने देखा है, 10 साल उन्होंने काम किया है, काम के बल पे आपसे वोट मांग रहे हैं। फ्री में भाषणबाजी मेरे पास नहीं है।
तो अयोध्या के बाद काशी और मथुरा भी लेंगे और पीओके भी हासिल करेंगे, ऐसा विश्वास महंत राजू दास ने जताया है। कैमरामैन योगेंद्र गुप्ता के साथ मृत्युंजय सिंह, ABP news, घोसी।